हाई दोस्तों, रेलवे टेक में आपका स्वागत है और मैं हुआ आपका दोस्त रोसन, तो चलिएू, शुरू करते हैं आज का वीडियो, इससे पहले कि हम वीडियो सुरू करें, यदि आप इस चैनल पे नया हैं, तो जल से जल्दे इस चैनल को सस्क्राइब करें, वीडियो जैसा कि आप देख पा रहा है कि यह गाड़ी जो खड़ी होई है, यह लिफ्टिंग में खड़ी होई है, और इसका काम प्रोसेस पर है, अभी यह गाड़ी का फ्रेम है, इसमें मोटर फिट है, और देख पा रहा है कि इसमें तीन मोटर होगा, तीनों मोटर फिट है, तीन और ये सामने जो वील पे मोटर फिट है ये देखिए ये मोटर है वील के साथ फिट किया हुआ है और ये वील पे स्प्रिंग लगा हुआ है दो ऐसे बोद साइड होगा है स्प्रिंग और इस तरह से तीन मोटर रखे हुए है वील के साथ सेट करके ये देखिए ये ग्रीन व करने के लिए रहता है है सेम प्रोसेस तीनों में आप हो देखे अर इस तिनों कोちゃो यहां पर के लाइन में रखा हुआ है और अब इनके उपर से से जॉद यह मुदा करके रखा तो चलिए देखते हैं फ्रेम में कैसे सेट किया जाता है वील को हम यहां पर फ्रेम को उठा रहे हैं फ्रेम की मदद से इसको उठा कर पर हम ले जाएंगे जैसे कि देख रहे हैं प्रेंट रेवर इसको उठा रहा है और इसको अब हम वील के उपर फिट करेंगे, जैसा कि देख पा रहा है, इसको उठा कर ले जा रहा है, तो दोस्तों हम फ्रेम को उठा कर ला चुके हैं, और अब हम इसको वील पे दीरे-दीरे बठा रहा हैं, जैसा कि आप देख रहा हैं, यह नीचे वील है, यह उसमें लगा हुआ है और यह फ्रेम को हम क्रेन की मदद से उपर से नीचे दीरे-दीरे डाउन किये हुआ है और अब हम इसको हलका-हलका डाउन करेंगे इस तरह से एक लंबे प्रोसेस के बाद आप देख पा रहे होंगे अब यहां पर दीर-दीरे डाउन होगा टेकनिसियन्स लगे हुए है रात का समय है बहुत मेहनत का काम होता है यह तो हम देख पा रहे होंगे कैसे डीजल सेड में काम किया आता है और आप यहां पर देख रहे हैं कि यह फ्रेम हम लोग का बनके तयार हो चुका है तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले लाइक किजिए दोस्तों में शेर किजिए थैंक्स फॉर वाचिंग ना ख्याल रखिएगा थैंक्यू वेरी मुट